Uh, Rukmini Banerjee from Pratham would like to ask a question. Ma'am, please go ahead.
बच्चों की मांग है, आपने पढ़ा होगा कि जितने विश्वविद्यालय हैं अपनी अपनी नीति अपना रहे हैं, क्यों नहीं आप इस साल कोविड की वजह से नीट और बाकी जी एग्जामिनेशन कंपटीशन हैं उनको पोस्टपोन कैंसिल क्यों नहीं करते कुछ दिनों के लिए? क्योंकि समय नहीं मिला, कोचिंग सेंटर नहीं की, ऐसी कोई प्रणाली है जिसके अनुसार काफ़ी एग्ज़ाम्स आपने पोस्टपोन किए हैं, यूनिवर्सिटीज़ भी बार बार उसको कह रही हैं हम नहीं पोस्टपोन करेंगे। मेरा सवाल ये है कि जी और नीट पोस्टपोन करने के अंदर किस तरह की कठिनाइयाँ आपको आ रही हैं?
आ, देखिए, जहाँ तक अभी आपने नीट और जेई की परीक्षा की बात की है और आपने ये भी कहा कि विश्वविद्यालय अपनी अपनी मनमानी कर रहे हैं। विश्वविद्यालय कोई अपनी मनमानी नहीं कर रहा है, लेकिन हाँ, विश्वविद्यालयों को ये कहा गया है कि ये जो अंतिम वर्ष की जो परीक्षा है, उस अंतिम वर्ष की जो फाइनल परीक्षा है, फाइनल, उस फाइनल परीक्षा को ज़रूर वो किसी रूप में भी ले, वो ऑनलाइन ले, अब वो मेन लाइन ले, वो ओपन बुक एग्ज़ाम ले, उसको फ्री छूट दी है। विश्वविद्यालय अलग-अलग परिस्थितियों में, हिमालय के क्षेत्र में कोई होगा तो कोई दूसरे क्षेत्र में होगा, अलग-अलग परिस्थितियां होती हैं, उन परिस्थितियों के अनुसार विश्वविद्यालय अपने निर्णय लेते हैं। लेकिन हाँ, ये जो फाइनल परीक्षा इसलिए ये निर्णय लिया यूजीसी ने, क्योंकि कल की दिनांक में कोई ये ना बोले कि ये कोविडधारी है और बिना परीक्षा की इसको डिग्री मिली हुई है। ये वर्ष तो चला जाएगा, कोविड का समय तो चला जाएगा, लेकिन उसके आजीवन पर वो जो ठप्पा लगेगा। हम नहीं चाहते हैं कि छात्र के जीवन में इस तरीके का कुछ आए कि वो कोविडधारी कहलाए और उसको कहीं भी जा कर के उसका रास्ता वो बंद करे, वो हम नहीं कर सकते, उसके भविष्य के साथ हम खिलवाड़ नहीं कर सकते। इसलिए हमने कई बार बढ़ाया, समय बढ़ा रहे हैं, तमाम जो भी छात्र को सुविधाएं मिल सकती हैं, जैसे भी वो कर सकता है उस तरीके से केवल फाइनल ईयर के लिए शेष की तो हमने व्यवस्था की। और जहाँ तक जेई और नीट का विषय है, अभी आपने कहा है, अभी मैं देख रहा था कि पहले परीक्षा की तिथियां उन्नीस से तेईस जुलाई 2020 में जेई मेंस की हमने की थी, अब उसको संशोधित करके एक से छः सितंबर कर दिया। अब जेई एडवांस में 23 अगस्त को होना था, इन परिस्थितियों में फिर निर्णय लिया जिसको 27 सितंबर किया है। और जो नीट है, नीट की परीक्षा 26 जुलाई को निश्चित थी, इसको भी जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त से भी आगे 13 सितंबर तक कर दिया। और इसलिए जो ये बहुत महत्वपूर्ण परीक्षाएं जो उस छात्र के भविष्य से जुड़ी परीक्षाएं हैं, उन छात्रों के साथ अभी आपने कहा कि वो बाहर नहीं निकल सकता, कोचिंग सेंटर उसके नहीं है, इसमें भी हम छात्र के साथ ताकत के साथ खड़े हुए। आपको मालूम होगा और आपको खुशी भी होगी कि हमने ऐसी परिस्थिति में एक ऐप निकाला, नेशनल टेस्टिंग ऐप। ऐसा ऐप दिया जो उनके घर पर ही जा कर के कोचिंग सेंटर हो गया। उसमें सभी प्रकार की उनको सामग्री दी, उनको अपना टेस्ट लेने का भी उसमें मौका दिया। और आपको आश्चर्य होगा कि लाखों लाखों बच्चों ने उस पर उसका उपयोग कर रहे हैं, अपना टेस्ट स्वयं ले रहे हैं ताकि वो पूरी तरीके से ताकत के साथ खड़े हो सकें। और हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में दिया। और हमने कहा था कि जो अन्य प्रदेश अपनी भाषाओं में भी करना चाहते हैं वो अपनी भाषाओं में भी उसको कर सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ हम तो चट्टान की तरह छात्र के साथ साथ हैं, उसका मनोबल हमने कहीं गिरने नहीं दिया है। लेकिन हाँ, जेई नीट की परीक्षा उसके जीवन और भविष्य से जुड़ी हैं और ये समय जैसे जैसे अनुरूप आएगा, मुझे लगता है कि हम उसकी सुरक्षा के साथ भी हैं और उसकी शिक्षा के साथ भी हैं। हमारे लिए पहले उसकी सुरक्षा है, उसके बाद उसकी शिक्षा है, और ये दोनों ज़रूरी है उसकी ज़िंदगी के लिए। और इसलिए हम उसका समय भी ख़राब नहीं करना चाहते हैं, लेकिन उसका स्वास्थ्य की भी हम चिंता कर रहे हैं। इसलिए हम गृह मंत्रालय से और हम स्वास्थ्य मंत्रालय से लगातार परामर्श के बाद कोई अगला निर्णय।